हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल सु फ्रेंड्स मैं यहां पे बोल तो रही हूं लेकिन इतना शोर हो रहा था मेरी आवाज नहीं सुनाई दे रही तीस वज़े से मैंने वाइस ओवर कर दिया है तो मैं लखनों के चुडिया घर में आई वी हूं और आप लगों क चाल रहे हैं अभी हम लोग इंट्री हुए हैं गेट नमबर टू से तो पूरी फैमिली है मेरी मम्मी के घर की तो यह देखे अभी भती जी की आवाज सुनाती हूं आप अश्वी हेलो प्रेंड्स बोलो इधर देखो हैं बोलो मैं कहा आई हूं ठीके रखे रखेंड्स यह अश्वी की आवाज थी आश्वी इतनी खुश इतनी खुश हैं बहुत खुश थी आश्वी उसको बहुत मजा आया और आश्वी आने दोनों को आने तो फिर भी अभी इसको अपने याद में गई है लेकिन आश्वी तो फर्स टाइम गई थी तो बहुत उसने भी बहुत किया और धूप तेज़ थी तो सारे जितने भी जानवर थे वो भी हम लोगों को बाहर दिखे वरना कर धूप हलकी होती तो हो सकता है अंदर रहते तो ना दिख पाते लेकिन सारे जानवर दिखे तो काफी इंजॉय किया बच्चों ने और संडे को हम लोग गया थे यह थोड बार गया लाइन लगा वहां पर लेकिन नहीं टिकट मिल पाया और यह मेरे दोनों भाई हैं मम्मी हैं भावी हैं पीछे और अभी भावी के घरवाले भी मिलेंगे वो लोग गेट नंबर एक से आये थे तो थोड़ा टाइम लग गया था उन लोगों को हम लोग को ढूनने में वो लोग भी आ चुकें सेम टाइम ही अम लोग पहुंचे लेकिन वो लोग gate नंबर एक से इंट्री होए अम लोग gate number 2 से तो थोड़ा time हम लगा मिलने में फिर सब लोग मिल गया थे एक साथ तो अभी इधर से हम लोग देखे वे चल रह रहे हैं वो लोग भी उधर से क्लियर ना था तो इस वज़े से मैं अंदर नहीं गई थी और थोड़ी सी क्लिप है मेरे हस्बंड शूट करके लाये थे अंदर से तो मैं लास्ट में शायद लगाई हूँ खुब अची ची से इसके अंदर मचलिया रहती है और उसके बाद अब हम सब लोग मिल गए हैं सारे लोग एक साथ हो गए वो लोग भी हम लोग फोन से बताते रहे कि कहां पर हैं तो सब लोग मिल गए एक साथ और उसके बाद फिर हम लोग घूमें हैं फिर अभी तो हम और भावी ने कचोड़ी सबजी और भावी की भावी वो लोग भी मटर वटर सब बना के लाए थे तो अच्छा लगता है इस तरही कि सब लोग एक साथ पिकनिक मनाने जाएं और खुब बना के फिर धूप में बैठके खाएं बैठके मम्मी मेरी नहीं तयार थी वह मम्मी को ना मज़ा आता लेकिन दूप बहुत अच्छी थी उस दिन तो अभी तो सब के हाथ में सामान है क्योंकि हम सब लोग अभी कहीं बैठे नहीं है और यह देखे यह है ट्रेन जिसपे की बहुत हम लोगों ने कोशिश की दो बार लाइन में लगे एक बार मेरा भाई एक बार भाई का भाई लेकिन टिकट नहीं मिल पाया इस वज़े से बच्चे बैठ नहीं पाया वन्ना यह लोग को और मज़ा आती ट्रेन में तो देखते हैं नेक्स टाइम कभी हम लोग जाएंगे तो सबसे पहले ट्रेन का टिकट लेके इन लोगों को सबसे पहले ट्रेन में ही पिठा देंगे, उसके बाद हम लोग फिर घुमेंगे, अगर हम लोग सबसे पहले ट्रेन का टिकट लिये होते तो शायद ये लोग घुम लेते, और ये पुरानी ट्रेन है, और इधर देखे, ये राज हंस खड़ा हुआ है, ये हेलिकॉप्टर, जो लोग लखनों के हैं, उ और तो नेक्स टाइम संडे की वज़े से ज्यादा भीड़ती, एक तारिक को तो और भीड़ोगी, इसलिए हम लोग एक से पहले गये थे, और हम लोग ने सोचा है, अभी सर्दियों के सीजन में हम लोग एक बार जाके, लोगों को ट्रेन में जरूर बठाएंगे, और ये आन्या अपने मामा की कोधी में लद के चल रही थी, मामा इनको कोधी पे उठाए हुए थे, तो इधर से हम लोग सब देखते हुए और उसके बाद फिर हम लोग बैठेंगे, पार्क में, तो देख रहे हुएंगे सब के हाथ में थैला है, क्योंकि सब सामान पकड़े इधर नहीं कुछ दिखा था, आगे आप लोगों को, आगे मैं वाइस ओवर नहीं करूंगी, आगे आप लोग देखिएगा, इंज्वाए करिएगा, काफी क्लिप कोशिश की है, इसमें वीडियो में डालने की, ताकि जो लोग अगर कोई बाहर से देख रहा है, तो लोग के साथ, काफी अच्छा लगता है, सब लोग साथ में होते हैं, तो और ये आश्वी, वहां गेट नमबर एक पे, जिराफ का स्टैच्यू, गेंडा का ये सब बने हुए थे, तो वहां पे आश्वी ने फोटो किचाई थी, आन्य ने भी खिचवाई थी, ये है में गेट न से नहीं आये थे, तो ये मैं आप लोगों के लिए मैंने शूट किया कि देखे इस तरीके से हमारा जो चुडिया घर है लखनों का वो इस तरीके से लगता है, ये देखे आन्या, शेर पे बैठी मी है, शेर के उपर बैठ के आन्या ने फोटो किचाई और वीडियो भी बन लिए थे, फिर हम लोगों ने खाया, तो वो क्लिप नहीं शूट की, क्योंकि सब खाने में व्यस्त हो गए थे, फिर ये फाउंटेन था, तो वहाँ पे भी हम लोगों ने फोटो क्लिक कराई, और ट्रेन तो कई बार हम लोगों को दिखी, तो हम लोगों ने बस शूट कर बच्चे तो नहीं बैट पाए बस दूर से इन लोगों को दिखा दिया क्योंकि वहाँ पर वो बोल ले थे कि वेटिंग है अभी फिर आईये फिर जब जाएं तो फिर नहीं मिला तो ये देखे हुक को बंदर है तो अब आप लोग वीडियो देखिए और इंजॉय करिए वीडियो का कर दो आप लोगों को बंदर है कर दो आप लोगों को बंदर है कर दो आप लोगों झाल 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 तो फ्रेंट्स ये था वीडियो और अब हम लोग घर के लिए वापस हो रहे हैं घर जा रहे हैं अपने क्योंकि शाम हो गई थी चार बच गया था और काफी गूमा सबके पैर भी तरे दर्द होने लगे थे कि बिल्कुल चलते-चलते हम लोग ठाक गये थे तो अब हम लोग वापस हो रहे हैं क्योंकि बहुत बड़े एरिया में हैं तो अब हम लोग घर वापस जा रहे हैं I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और फैमिली से मिलके अच्छा लगा होगा सब लोगों को मैंने दिखाया इस में और ये लास्ट में देखे ये जो मैंने फिश वाला बताया था ये मैंने लास्ट में एड की एक लिप ये हस्बेड मेरे अंदर से शूट करके लाये थे जो मशली गर है इसी तरीके से बहुत सुन्द सुन्दर वहां पर फिश है और ये कुछ मैने पिक्स लगाई हैं तो अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को एक लाइक करिए का चैनल पर नाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे इसी त फिर मलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक कियर झाल